चलिए इस वीडियो में हॉर्सशू इलेक्ट्रोमैग्नेट कैसे बनाते हैं तो हम ध्यान देंगे, ठीक है। तो इसमें क्या करना है, तो आप जो यू शेप्ड जो इलेक्ट्रोमैग्नेट के लिए आपको यू शेप्ड सॉफ्ट आयरन लेना पड़ेगा, ठीक है। यू शेप्ड सॉफ्ट आयरन ये तो इस तरह से बनाइए। तो आप इसको चाहे इधर फेस कर सकते हैं, ऊपर फेस कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ साइड इधर कर सकते हैं। तो मैंने इधर नीचे फेस किया। तो यहाँ से आपको देखना है कि आपका जो टर्न है इस तरह से आपको लेना है कि यहाँ से क्लॉकवाइज लगे, ठीक है, करंट क्लॉकवाइज लगे तो वो साउथ पोल हो जाएगा। यदि आप एंटी क्लॉकवाइज लेना चाहते हैं, ठीक है, मान लीजिए मैं ऐसे करंट दे रहा हूँ, तो यहाँ से ये ऐसे फ्रंट से गया, फ्रंट से करंट ऐसे इधर चला जाएगा, ठीक है। तो अब इसको उस तरफ से देखिए इस तरह से, तो हमारे लिए यदि इसको देखते हैं तो क्लॉकवाइज हो जा रहा है, तो नीचे से देखना है, इसलिए आप पेन को ऐसे लीजिए, तो पहला टर्न है ऊपर से नीचे जा रहा है ऐसे, तो करंट भी ऐसे ही जा रहा है। तो यदि आप अपने तरफ कीजिए तो देखिए ये क्लॉकवाइज दिख रहा है, तो क्लॉकवाइज है तो ये साउथ पोल है, तो ये साउथ पोल बन गया। अभी इस तरफ नॉर्थ पोल होना चाहिए, तो यहाँ एंटी क्लॉकवाइज होना चाहिए। तो अभी क्या करना है, तो आप इसको कंटिन्यू कीजिए, तो ये अपने आप एंटी क्लॉकवाइज हो जाएगा, ठीक है। तो ये करंट गया इस तरह से। तो अभी इसको ये टर्न देख लेते हैं, तो यहाँ से करंट इधर से गया फिर नीचे से आया। तो अब इसको देखिए, आप अपने तरफ कीजिए, तो मैं कैमरा की तरफ करता हूँ, तो ये इस तरह से जा रहा है, ठीक है। पहला टर्न देखना, ऊपर से नीचे की तरफ ए जा रहा, तो ये एंटी क्लॉकवाइज है। तो एंटी क्लॉकवाइज मतलब नॉर्थ पोल बन गया। तो ये आपको मेंटेन करना है। यदि आपने दोनों तरफ इस एक ही टाइप से बना दिया तो वो दोनों एक ही पोल बनेंगे, वो गलत हो जाएगा। तो फिर करंट डाल दीजिए। तो ये कंटिन्यू कीजिए, अपने आप आपको टेक्स्ट बुक में यहाँ से क्रॉस ले जाएगा, लेकिन ये कंटिन्यू कर दीजिए, अपने आप ये नॉर्थ पोल हो गया। तो अभी इसको कम सर्किट को कंप्लीट करना, तो रेजिस्टेंस लगा दीजिए, स्विच लगा दीजिए और सेल। अभी करंट इधर से जा रहा है, तो यानी कि इधर से इधर से, तो इधर पॉजिटिव टर्म टर्मिनल बना दीजिए। तो ये हो गया, ये कंप्लीट हो गया सर्किट, ठीक है। तो ये हॉर्सशू मैग्नेट, जो इलेक्ट्रोमैग्नेट, ये सॉफ्ट आयरन।
ठीक है। तो ये इस तरह से हमें बनाना, लेकिन ये जो लास्ट ये वाला और ये वाला आपको मेंटेन करना। तो मान लीजिए यहाँ यहाँ एंटी क्लॉकवाइज लेना चाहते हैं पीछे से ऐसे, तो इसको नॉर्थ पोल लिखिए। यदि यहाँ क्लॉकवाइज हो रहा है और यहाँ नॉर्थ पोल लिखा आपने तो मिस्टेक हो जाएगा, तो ये मेंटेन करना। तो बाकी सब इजी है। इस वीडियो में हम सोलेनॉइड कैसे बनाएंगे और उसका पोल कैसे डिसाइड करते हैं ये देख लेते हैं। तो सोलेनॉइड बनाने से पहले एक बार ले लीजिए, आपको आसान पड़ेगा। तो यहाँ पर कॉयल डालना है, तो यहाँ से ये इस तरह से टर्न डाल दीजिए ताकि लग रहा है आगे पीछे से ये लिया हुआ है, तो इसमें क्लियर समझ में आ जाएगा। तो रेजिस्टेंस, स्विच और बैटरी और सेल, ये हो गया। तो ये सोलेनॉइड हो गया, ठीक है। तो लॉन्ग सिलेंड्रिकल कॉयल, इसका length is very very greater than diameter, तो इसको बोलते हैं सोलेनॉइड। ओके, तो अभी करंट कहाँ से फ्लो होगा? पॉजिटिव टर्मिनल से, तो यहाँ से जाएगा, पीछे से सामने आएगा। तो अभी जो करंट फ्लो करेगा उसके हिसाब से पोल्स यहाँ पर होगा, ठीक है, पोल्स। तो आप याद रखिए, यदि क्लॉकवाइज डायरेक्शन है, ऐसे एस लिखिए फिर एरो लगाइए, तो ये क्लॉकवाइज दिखा रहा है, इसका मतलब क्लॉकवाइज है तो साउथ पोल होगा। तो क्लॉकवाइज करंट है, क्लॉकवाइज करंट है तो साउथ पोल होगा। वो वाला जो फेस है जिसे हम जिसको हम देख रहे हैं वो साउथ पोल होगा, और यदि एंटी क्लॉकवाइज है तो नॉर्थ होगा, ठीक है। तो अभी इम्पोर्टेंट है, अभी इसको डिसाइड करना चाहते हैं, मान लीजिए ए और बी में, तो यहाँ से आपको देखना इसके सामने से, तो सामने से देखते हुए ये क्लॉकवाइज हो रहा है कि एंटी क्लॉकवाइज हो रहा है, तो आप देख सकते हैं ये यहाँ से पीछे से करंट सामने की तरफ आ रहा है। तो यदि इसको हम फ्रंट से देखेंगे, पीछे से सामने की तरफ, देखिए यदि पीछे से सामने की तरफ, तो इस तरह से, तो ये क्लॉकवाइज हो गया, देखिए ऐसे जा रहा है, तो क्लॉकवाइज है तो साउथ पोल, तो ये साउथ पोल हो जाएगा, और दूसरे साइड में नॉर्थ हो गया क्योंकि इधर एंटी क्लॉकवाइज हो जाता है, ठीक है। तो ये हो गया पोल डिसाइड करने का तरीका। तो पोल डिसाइड हो गया। अभी यदि आपको बोलता है मैग्नेटिक लाइंस ड्रॉ करो, तो एक एक्सिस में ले लीजिए, एक इसके ऊपर ले लीजिए लाइन, थोड़ा सा उसको साइड में कर्व नीचे जाते हुए दिखाना है। अभी मैग्नेटिक लाइंस नॉर्थ से निकलते हैं, आपने ऑलरेडी डिसाइड किया नॉर्थ है, तो इसको बाहर जाते हुए दिखाइए और इसको magnetic lines enter the south, तो साउथ की तरफ एंटर हो, तो ये मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न हो गया। और करंट के हिसाब से क्लॉकवाइज होगा तो साउथ पोल, एंटी क्लॉकवाइज होगा नॉर्थ पोल। तो जब भी आप देखेंगे इसके सामने आपको, सामने से आपको देखना है, ठीक है। इस, इसको इस एंड में देखना चाहते हैं तो यहाँ से देखना है, आपको इमेजिन करना है यहाँ पर आप। और इसको यदि आप पहले देखना चाहते हैं तो इधर में आपको आना पड़ेगा, यहाँ से कौन सा डायरेक्शन है, खाली फर्स्ट टर्न का देखिए, सबका देखने का ज़रूरत नहीं, फर्स्ट टर्न का देखिए तो आपको पोलैरिटी पता चल जाएगा। तो इस तरह से सोलेनॉइड का डायग्राम हो गया। अभी इसको यदि करंट बढ़ा देंगे, यदि करंट बढ़ा देंगे तो मैग्नेटिक फील्ड भी बढ़ जाएगा, ठीक। और नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा देंगे यहाँ पर, यदि मान लीजिए और टर्न्स ले लिया ऐसे करके सामने सामने, तो इन द गिवन लेंथ यदि नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा देंगे तो ये इससे भी मैग्नेटिक फील्ड बढ़ जाएगा, ठीक है। और अंदर में मैंने जो रखा है उस, उसको बोलते हैं सॉफ्ट आयरन। तो ये आयरन का एक पार्ट है, टाइप है। तो सॉफ्ट आयरन उसको सोलेनॉइड के भीतर रखते हैं तो उसका भी मैग्नेटिक फील्ड बढ़ जाता है। तो तीन तरीके से सोलेनॉइड का मैग्नेटिक फील्ड बढ़ा सकते हैं, ठीक है। आयरन कोर, सॉफ्ट आयरन को यदि सोलेनॉइड के भीतर में सॉफ्ट आयरन डाल देंगे रॉड तो मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगा। तो तीन तरीके से आप बढ़ा सकते हैं। और यदि पोलैरिटी आप चेंज कर देंगे तो देखिए करंट यहाँ से आ रहा है तो ये साउथ हो रहा है क्योंकि क्लॉकवाइज। अभी इसको पोलैरिटी चेंज कर देंगे तो करंट तो इधर से आएगा, इधर से तो एंटी क्लॉकवाइज हो जाएगा, तो ये नॉर्थ पोल हो जाएगा, ये साउथ पोल। तो पोल्स आर रिवर्स, तो सोलेनॉइड का पोल्स रिवर्स कर सकते हैं कैसे, बाय चेंजिंग द टर्मिनल्स। तो ये सब आपको डायग्राम और डायरेक्शन और ये जो रेजिस्टेंस, अभी रेजिस्टेंस बढ़ा देंगे तो मैग्नेटिक फील्ड में क्या असर पड़ेगा, तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा, करंट कम हो जाएगा, करंट कम होगा, मैग्नेटिक फील्ड कम होगा। तो रेजिस्टेंस बढ़ाने से क्या हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड कम हो जा रहा है। तो ऐसे questions भी आ सकते हैं।
चलिए इस वीडियो में हम स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का डायग्राम और कुछ कंसेप्ट सीख लेते हैं फटाफट, तो आपके रिवीजन के लिए बहुत अच्छा है। तो जैसे पहले वीडियो में मैंने बताया स्टेप अप का, तो यहाँ भी वैसे ही कोर बना लीजिए पहले। तो आप सिंपल स्क्वायर या रेक्टेंगुलर कोर यानी कि सेंट्रल पार्ट बना सकते हैं। तो इसको लिखिए लैमिनेटेड कोर, तो ये सॉफ्ट आयरन से बनता है, ठीक है, ओके। तो अभी स्टेप डाउन है तो ये वोल्टेज को डाउन कर देगा, ठीक है, वोल्टेज को डाउन करेगा, यानी कि पहले हम ज़्यादा वोल्टेज देंगे तो प्राइमरी में ज़्यादा देंगे, तो प्राइमरी में ज़्यादा वोल्टेज मतलब ज़्यादा टर्न बनाएंगे, तो प्राइमरी में ज़्यादा ज़्यादा वोल्टेज तो ज़्यादा टर्न्स, तो ये हो गया एसी इनपुट। वही इसमें ज़्यादा टर्न दिया, अभी सेकेंडरी में कम टर्न देना, ये तो मैंने यहाँ पर तीन टर्न बनाया, तो एसी आउटपुट, तो ये प्राइमरी हो गया, ये सेकेंडरी हो गया, ठीक है। तो अभी N S N P N S, तो एन एस एन पी से बड़ा होगा, सॉरी ये एन पी एन एस से बड़ा होगा, है ना, number of turns in primary बड़ा होगा, या N S is less than N P. तो आउटपुट कम हो गया, नंबर ऑफ टर्न्स, तो इधर वोल्टेज भी कम हो जाएगा, तो इसलिए ये स्टेप डाउन हो गया। फार्मूला वही काम करेगा, E P by E S is equal to I S by I P is equal to N S by N P by N S. तो फार्मूला वही काम करेगा, और इसमें सेकेंडरी टर्न्स में कम कॉयल होंगे तो इसमें वोल्टेज कम होगा, और क्योंकि ये E P I P is equal to E S I S है, तो इसमें वोल्टेज बढ़ रहा है, कम हो रहा है, तो करंट ज़्यादा हो जाएगा, तो I S is greater than I P, ये याद रखिए। तो पिछला वीडियो में जो स्टेप अप है, वोल्टेज अप होता है, करंट डाउन होता है, तो सेकेंडरी करंट छोटा होगा, तो यहाँ पर ये करंट ऑन the secondary बड़ा होगा क्योंकि वोल्टेज कम हो रहा है और पावर कंजर्व होता है। तो ये कॉन्सेप्ट है। तो ये सिंपल डायग्राम बनाइए। तो यहाँ से I P दीजिए, यहाँ पर ई पी दीजिए, यहाँ पर ई एस दीजिए, यहाँ I S दीजिए, ठीक है। तो ये लेबलिंग करके बना सकते हैं। खाली यदि डायग्राम पूछता है तो इतना ही बनाना है और अच्छे से लेबलिंग करना है। आइए दोस्तों, इस वीडियो में हम स्टेप अप ट्रांसफार्मर कैसे ड्रॉ करेंगे जल्दी से वो हम देख लेंगे, ठीक है। तो स्टेप अप ट्रांसफार्मर में जो सबसे पहले आप ये कोर बनाइए, ठीक है। तो ये एक स्क्वायर बना सकते हैं, तो ये कोर हो गया। तो इसको बोलेंगे सॉफ्ट आयरन लैमिनेटेड कोर, ठीक है। तो इसको आप, यदि लैमिनेटेड है तो इसको आप थोड़ा सा लैमिनेटेड डिज़ाइन भी दे सकते हैं। ये तो लैमिनेटेड का मतलब होता है छोटे-छोटे सीड्स लेके उसको मोटा बनाते हैं ऐसे, ठीक है। ये पतले पतले सीड्स लेके उसको एक साथ बना देते हैं। तो ये क्या होता है, लैमिनेटेड सीड्स में it reduces the formation of eddy currents, ठीक है। तो ये हो गया लैमिनेटेड कोर। तो अभी यहाँ पर हम क्या करेंगे, तो टर्न्स देंगे, तो टर्न्स लगाएंगे। तो अभी मैंने बोला स्टेप अप, तो स्टेप अप मतलब ये वोल्टेज अप कर देता है, वोल्टेज डिफरेंस जो है वो अप कर देता है, यानी कि वोल्टेज को बढ़ाता है। तो स्टेप अप मतलब वोल्टेज बढ़ाएगा। तो इसलिए प्राइमरी में कम वोल्टेज होगा, तो ये हो गया प्राइमरी कॉइल। तो यहाँ पर एसी इनपुट, ये एसी का सिंबल है, तो एसी इनपुट, ठीक है। तो यहाँ पर कितना टर्न लिया मैंने, ए वन टू थ्री फोर। तभी इसके अपोजिट में तो हम लेंगे ज़्यादा टर्न ले लेंगे, ठीक है। ये तो ये रिप्रेजेंटेटिव डायग्राम है। तो ये हो गया, ज़्यादा टर्न्स ले लिए, इससे ज़्यादा लेना है, ठीक है। तो ये भी एसी आउटपुट।
तो ये डीसी में काम नहीं करता है, तो ये एसी में खाली काम करेगा, इसलिए एसी इनपुट एसी आउटपुट। तो इनपुट होता है प्राइमरी और आउटपुट होता है सेकेंडरी। तो सेकेंडरी कॉयल, ये हो गया सेकेंडरी कॉयल, ठीक है। तो यहाँ पर प्राइमरी वोल्टेज और सेकेंडरी वोल्टेज ईएस या ईएमएफ। अब इसमें N P N S, मतलब number of turns in the primary, number of turns in the secondary. तो ये हो गया स्टेप अप ट्रांसफार्मर। तो इसका रिलेशन क्या होता है? रिलेशन मान लीजिए इसमें करंट आईपी फ्लो कर रहा है और यहाँ I S flow कर रहा है। एस है सेकेंडरी के लिए और पी है प्राइमरी के लिए। तो power input is equal to power output. तो यदि कोई लॉस नहीं होगा एनर्जी पावर, तो इनपुट हो गया प्राइमरी, पावर का फार्मूला वी इंटू आई होता है, तो E P I P output का सेकेंडरी हो गया ई एस आई एस, ठीक है। तो ये फार्मूला काम करेगा। अच्छा है तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं E P by E S is equal to I S by I P. तो देखिए I S ऊपर है, यहाँ पर ई पी ऊपर है, तो याद रखिएगा। और जो फ्लक्स होता है, सॉरी जो ई एम एफ होता है वो डिपेंड करता है नंबर ऑफ टर्न्स पे। तो E P by E S, N P by N S, तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो इस केस में ई पी ऊपर है तो एन पी भी ऊपर ही होगा डायरेक्टली, लेकिन यहाँ पर वोल्टेज ज़्यादा होगा तो करंट कम हो जाएगा क्योंकि पावर is same. तो इस दोनों को हम मिला देते हैं तो यहाँ पर ही हम लिख सकते हैं। तो ये फॉर्मूला है ट्रांसफार्मर, ठीक है। तो इस तरह से हम हाँ, जो है स्टेप अप ट्रांसफर बना, ट्रांसफार्मर बना सकते हैं। तो आप चाहे तो यहाँ इनपुट यहाँ आउटपुट भी दे सकते हैं, यहाँ इनपुट यहाँ आउटपुट, तो ऐसे भी दे सकते हैं, इधर इनपुट इधर आउटपुट ऐसे भी देखते हैं, लेकिन आपको अच्छे से लिखना पड़ेगा। तो ये हो गया step up transformer. Welcome to diwakarphysics-Diwakar Sharma. चलिए इस वीडियो में जल्दी से हम जो डुअल कंट्रोल स्विच है उसको बनाएंगे सर्किट डायग्राम। तो एग्ज़ाम में एक ऑन पोजीशन का, एक ऑफ पोजीशन का बनाना होता है, ठीक है। तो क्या करेंगे, तो ध्यान से देख लीजिए। तो यहाँ तीन डॉट ले लीजिए और इधर भी तीन डॉट ले लीजिए साथ साथ में, ठीक है। तो ये हो गया। पहले सेट को ज्वाइन कर लीजिए, लास्ट वाले सेट को भी ज्वाइन कर लीजिए। फिर यहाँ से एक लाइव वायर दिखा दीजिए और इधर से एक बल्ब दिखा दीजिए, ठीक है। ये हो गया न्यूट्रल। तो अभी ये एक स्विच होता है, ये दूसरा स्विच होता है। अभी यहाँ पर जो टर्मिनल्स को मिला देंगे ताकि करंट फ्लो करे या ना करे। तो मान लीजिए मैंने इसको ज्वाइन किया है, ठीक है। ये स्विच को ऐसे इधर दबा दिया और इसको ऊपर की तरफ दबा दिया। तो हम देखते हैं कि लाइव से यहाँ आके कनेक्शन डिसकनेक्ट हो गया, तो इसका मतलब ये ऑफ कंडीशन हो गया। तो आप चाहे तो इसको ऊपर और इसको नीचे कनेक्ट कर दीजिए, ठीक है। तो ये ऑफ कंडीशन हो गई। अभी ऑन कंडीशन का भी डायग्राम बना लेते हैं। तो फिर से मेरे साथ रिपीट कीजिए, तीन डॉट इधर और उधर। तो फर्स्ट सेट ज्वाइन करना है, लास्ट सेट ज्वाइन करना, ठीक है। बीच वाले एक से लाइव वायर आ जाएगा और जो दूसरा है, दूसरा जो साइड में बीच वाले से ये अप्लायंस कनेक्ट होगा, ठीक है। ये हो गया, बल्ब बना दीजिए और ये न्यूट्रल आ गया। तो अभी क्या करेंगे, तो ये जो स्विच है दो, इसका पोलैरिटीज ऐसे मिलाएंगे कि सर्किट कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो मैंने यदि इसको इधर नीचे कर दिया तो यहाँ भी नीचे कर दीजिए। तो देखिए अभी लाइव वायर से सर्किट कंप्लीट हो गया। तो ये बल्ब ऑन कंडीशन में रहेगा। और यदि आप चाहे तो दोनों को ऊपर की तरफ कर सकते हैं, तो सर्किट यहाँ से भी कंप्लीट होगा। तो ये ऑन कंडीशन, ये off condition, off on, off on. तो इस तरह से प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है, डॉट बना के। Thank you. Welcome to diwakarphysics। चलिए हम देखेंगे कि जो रिंग सर्किट है उसमें फ़ैन, इलेक्ट्रिक फ़ैन कैसे कनेक्ट करते हैं, ठीक है। तो पहले एक स्क्वायर सर्किट बना लीजिए, लाइव, न्यूट्रल और अर्थ। तो ये आप रेक्टेंगल भी बना सकते हैं, सर्कुलर भी बना सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। तो यहाँ से लाइव वायर जुड़ गया, ये न्यूट्रल वायर जुड़ गया और ये अर्थ वायर हो गया। तो ये हो गया लाइव, न्यूट्रल, अर्थ। अब इसमें मान लीजिए फ़ैन कनेक्ट करना, तो ये लाइव है तो लाइव से एक वायर लेंगे, स्विच देंगे, फिर एक फ्यूज़ दे देंगे, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, एक तो रेगुलेटर भी रहता है, तो रेगुलेटर को वेरिएबल रेजिस्टेंस दे देता है। फिर यहाँ पर एक फ़ैन बना दीजिए थ्री ब्लेड्स का, फिर यहाँ से ये न्यूट्रल में आ जाएगा। तो ये फ़ैन कनेक्ट हो गया, ठीक है। तो इस तरह से फ़ैन कनेक्ट कर सकते हैं। चलिए इस वीडियो में हम रिंग सर्किट में कैसे जो सॉकेट है, थ्री पिन सॉकेट को हम कनेक्ट करते हैं, ठीक है। तो हम देखेंगे यहाँ पर। तो सबसे पहले आप एक रिंग बना लीजिए। तो आप रेक्टेंगल बना सकते हैं, स्क्वायर शेप का बना सकते हैं और सर्कुलर शेप का भी बना सकते हैं। ये हो गया। तो तीन वायर बना लीजिए। तो इसको मैं लाइव से कनेक्ट कर देता हूँ। ये लाइव वायर हो गया और इसमें फ्यूज़ के साथ रहेगा, लेकिन हमें रिंग्स सर्किट में three pin plug sorry socket कैसे लगाना है ये देखेंगे। तो अभी ये जो है ये न्यूट्रल वायर है, ये लाइव वायर को क्रॉस करके जाएगा विदाउट टचिंग इलेक्ट्रिकली, इसलिए ये ऐसे करके क्रॉस बनाते हैं। ओके, अभी ये अर्थ वायर है तो ये इसको क्रॉस करेगा, इसको भी क्रॉस करेगा, ये अर्थ। तो ये अर्थ है, ये न्यूट्रल है, ये लाइव है, ठीक है। तो ये हो गया। तो मान लीजिए अभी सॉकेट बनाना है तो आप कहीं भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो सॉकेट जो होता है, तो मान लीजिए मैं यहाँ बना लेता हूँ। तो जो थ्री पिन है, तो ये ऊपर वाला जो है वो अर्थ होता है, ठीक है। तो ऊपर वाला अर्थ होता है और ये वाला लाइव होता है, ये न्यूट्रल। तो याद रखना है। तो आप जो प्लग में ऐसे याद कर सकते हैं, प्लग में एल है, लेफ्ट वाला एल ये लाइव होता है, ठीक है। तो प्लग में लेफ्ट वाला पिन ये लाइव होता है, तो ये याद रखिए। तीन ठो एल है, प्लग में एल, लेफ्ट में एल और लाइव में एल। तो प्लग में लेफ्ट वाला पिन लाइव होता है। तो अब इसको हम आ, इसमें सॉकेट में लगाएंगे तो जो लेफ्ट वाला जो लाइव पिन है वो इसमें राइट में आ जाएगा, इसलिए जो सॉकेट होता है उसमें ये जो राइट वाला है एल होता है, तो याद रखना। अभी हमें क्या करना है, तो ये जो लाइव वाला है तो ये इस लाइव वायर के साथ कनेक्ट करना है। तो हम क्या करेंगे, ये थोड़ा सा यहाँ से लेके आते हैं, फिर यहाँ पर हम स्विच लगा देंगे, फिर आप चाहे तो फ्यूज़ लगा सकते हैं, ये फ्यूज़ का सिंबल हो गया, ठीक है। तो अभी ये लाइव वायर में ले जाइए, तो स्विच और ये फ्यूज़, तो लाइव कनेक्ट हो गया। अभी न्यूट्रल वाला न्यूट्रल वाला वायर है, ये न्यूट्रल में चले जाइए, और जब भी वायर क्रॉसिंग करेंगे विदाउट इलेक्ट्रिकली टचिंग तो ये ऐसे बनाना है, ठीक है। और ये जो अर्थिंग वाला है ये वायर हम अर्थ वाले के साथ लगा देंगे, ये तो ये हो गया कनेक्शन प्लग का, ठीक है। तो उसी तरह आप इधर भी यदि बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं। चलिए यहाँ भी मैं प्रैक्टिस करके दिखा देता हूँ, आपका प्रैक्टिस हो जाएगा। तो ये क्या है, ये अर्थ है, ये लाइव है, ये न्यूट्रल है, है ना। तो अर्थ वाले को सीधा लेके जाइए, ये क्रॉसिंग कीजिए, यहाँ जा रहा है। फिर लाइव वाला इस साइड में है, तो ये लाइव वाला इसके साथ कनेक्ट करना। तो यहाँ पर स्विच दीजिए, फिर फ्यूज़ दीजिए, फिर यहाँ चला जाएगा लाइव वाला। और जो न्यूट्रल है ये न्यूट्रल में चला जाइए। देखिए तो ये थ्री पिन सॉकेट लग गया। तो इस तरह से कनेक्ट कर सकते हैं।